Hello everyone, welcome to my YouTube channel. जैसे कि आज तारीख है इकतीस मई दो हज़ार बीस, मैं आज के current affairs आपके सामने लेकर आई हूँ। यदि आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही बेनिफिशियल है। बहुत लोगों का मानना है कि अभी तो लॉकडाउन है तो अभी करंट अफेयर पढ़ने का क्या फ़ायदा, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी स्टेबल्स होती हैं जो कि आगे के लिए भी हमेशा बेनिफिशियल होती हैं और इम्पोर्टेंट बन जाती हैं। तो आप हो सके तो करंट अफेयर डेली पढ़ते चलें, ठीक है, इससे आपका ही बेनिफिट होगा। तो जैसे कि मैं अपनी वीडियो की शुरुआत एक विचार से करती हूँ, तो जो आज का विचार है वो यह है कि प्रत्येक अवसर के लिए तैयार रहना ही सफलता का रहस्य है। यदि आप हर अवसर के लिए कड़ी मेहनत से परिश्रम करेंगे, कोई भी अवसर आपके सामने आता है उसे आप पूरी मेहनत से अपना बेस्ट परफॉर्मेंस देंगे, तो मैं नहीं मानती कि आपको कोई भी पीछे हटा सकता है और सफलता आपके कदम अवश्य चूमेगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो जो मेरा पहला प्रश्न है वो ये है कि हाल ही में फीफा के साथ मिलकर किसने सेफ होम अभियान लॉन्च किया है? तो किसने लॉन्च किया है? डब्ल्यू एच ओ ने लॉन्च किया है, ठीक है। आप सेफ होम आपके दिमाग में आया है तो आप सेफ होम से ये सोचेंगे कि कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड होगा, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है। ये डोमेस्टिक वायलेंस के लिए है, जो महिलाओं पे घरेलू हिंसा हो रही है लॉकडाउन के दौरान, जो घरेलू हिंसा निरंतर बढ़ती जा रही है उसके बारे में ये दोनों पता लगाएंगे, ये दोनों एक लिस्ट तैयार करेंगे, ठीक है। तो ये इससे रिलेटेड है, आप याद रख ले रखेंगे डब्ल्यू एच ओ से रिलेटेड है। डब्ल्यू एच ओ की बात आई है तो डब्ल्यू एच ओ की फुल फॉर्म है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना कोई कब हुई थी? सेवन अप्रैल नाइनटीन फोर्टी एट में। इसका मुख्यालय है जनेवा में। इस क्वेश्चन से आपको इतनी इन्फॉर्मेशन मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में किस देश के खिलाड़ी रेहान मधुशंका को हीरोइन रखने के आरोप में गिरफ्तार कर लिया गया है? तो इन्होंने हीरोइन रखना, जो कि एक कानूनी प्रतिबंध है, तो इन्होंने अपने पास रखा हुआ था, तो उसे गिरफ्तार कर लिया गया है। तो वो किस देश के खिलाड़ी हैं? वो हैं श्रीलंका के, ठीक है। तो इन्होंने क्या है, इन्हें गिरफ्तार तो किया ही है और क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से इन्हें निलंबित भी कर दिया गया है, मतलब इन्हें निकाल दिया गया है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी इन्फॉर्मेशन मिलती है। अब देखते हैं, श्रीलंका की बात आई है तो श्रीलंका की राजधानी है कोलंबो और श्री जयवर्धने कोटे, और जो इसकी मुद्रा है वो है श्रीलंका रुपया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में किसे अर्जुन पुरस्कार के लिए नामित किया गया है? ठीक है, तो अर्जुन पुरस्कार के लिए Mirabai Chanu, option number B इसका सही आंसर है। मीराबाई चानू को क्या किया गया है? सम्मानित किया गया है। ठीक है, ये जो ये अर्जुन पुरस्कार होता है यह खेल का सबसे बड़ा अवार्ड होता है। ठीक है, जिससे इन्हें सम्मानित किया गया है। साथ ही इन्हें पद्मश्री भी दिया गया था, पद्मश्री से भी ये सम्मानित हैं। ठीक है, इस क्वेश्चन से आपको इतनी इन्फॉर्मेशन मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में किसे मैथिल वीरांगना की उपाधि से सम्मानित किया गया है? अब ये क्या होता है मैथिल वीरांगना, तो पहले इसका आंसर देख लेते हैं। तो इसका सही आंसर है ज्योति कुमारी। इन्हें हाल ही में मैथिल वीरांगना की उपाधि से क्या किया गया है? सम्मानित किया गया है। इनका नाम आपने अभी फ़िलहाल ही में बहुत न्यूज़ में सुना सुना होगा। ये अपने बीमार पिताजी को गुड़गांव से दरभंगा तक साइकिल पर लेकर गई थी। अब इनको मैथिल वीरांगना की उपाधि से सम्मानित कर दिया गया है। इस सम्मान के लिए इन्हें एक शील्ड, कपड़े और इक्यावन सौ रुपये भी दिए गए हैं। तो इसलिए इन्हें क्या किया गया है? मैथिल वीरांगना की उपाधि दे दी गई है। यह आपके क्वेश्चन के लिए इम्पोर्टेंट बन जाता है। तो आपको मैथिल वीरांगना रिलेटेड टू ज्योति कुमारी दोनों चीज़ें याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में किसने इंस्टेंट ई पैन सुविधा लॉन्च की है? ठीक है, तो ये इंस्टेंट ई पैन सुविधा किसने लॉन्च की है? तो इसका सही ऑप्शन है निर्मला सीतारमण। तो ये ई पैन का क्या मतलब होता है? ई पैन का मतलब होता है permanent account number. Instant e PAN सुविधा का मतलब है इसमें यदि आपका आधार कार्ड आपके फ़ोन नंबर से ऐड है तो आप तुरंत अपना पैन कार्ड या पैन नंबर अपने पास पाएंगे। ठीक है, ये ये ऐसी योजना है, यह पूरा प्रो, प्रोसेस जो होता है वो क्या होता है? पेपरलेस होता है। ठीक है, इसमें क्या होता है, पहले आपको क्या करना पड़ता था, पैन कार्ड बनवाने के लिए आपको पहले अप्लाई करना पड़ता था, फिर बहुत दिनों बाद वो बन के आता था, लेकिन नहीं, अब ये जो कार्य किया गया है ये तुरंत हो जाएगा। इस क्वेश्चन से आपको इतनी इन्फॉर्मेशन मिलती है। दोनों चीज़ें आपको या, याद करनी है, किसने शुरू किया है और क्या शुरू किया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कोरोना वायरस से निपटने के लिए किसने डब्ल्यू एच ओ के साथ अपने संबंध को समाप्त कर दिया है? ठीक है, ये आपने हाल ही में बहुत न्यूज़ में सुना होगा कि जो अमेरिका है, इसका सही ऑप्शन है बी, अमेरिका। जो अमेरिका है वो डब्ल्यू एच ओ के कार्य से पूरी तरह से संतुष्ट नहीं है। ठीक है, तो उसने डब्ल्यू एच ओ से अपने सारे नाते तोड़ दिए हैं। ठीक है, तो ये किसने किया है, सारे संबंधों को किसने तोड़ दिया है? तो ये अमेरिका ने तोड़ दिया है। अब अमेरिका की बात आई है तो अमेरिका के बारे में जान लेते हैं।
अमेरिका की जो राजधानी है वो क्या है? Washington D C. और राष्ट्रपति हैं डोनाल्ड ट्रंप और मुद्रा क्या है? डॉलर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में किस देश ने स्वाइन फ्लू का हवाला देते हुए भारत से पोर्क आयात पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो किसने प्रतिबंध लगा दिया है इससे? इससे प्रतिबंध लगा दिया है चीन ने। ठीक है, जो ये पोर्क होता है, ये जो ऐसे है, ये जो ये पोर्क होता है, पोर्क होता क्या है? पोर्क सुअर का मांस होता है। चीन ने हाल ही में घोषणा की है कि वह भारत से सुअर व जंगली सुअर व संबंधित उत्पादन के आयातों पर प्रतिबंध लगाया है उसने, क्योंकि इनमें क्या पाया जा रहा है? इनमें अफ्रीकन स्वाइन फ्लू पाया जा रहा है, क्योंकि इससे हंड्रेड परसेंट इंसान की मृत्यु ही हो जाती है। ठीक है, तो इसलिए इसने इसके आयात पे चीन ने क्या कर दिया है? प्रतिबंध लगा दिया है कि भाई हम भारत से कोई पोर्क आयात नहीं करेंगे। ठीक है, तो दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों को कोविड नाइन्टीन के चलते अनिश्चित काल तक के लिए स्थगित कर दिया गया है। इस यह योजना किस राज्य में होना था? सॉरी, यह आयोजन, ये क्या है? यह आयोजन यह आयोजन किस राज्य में होना था? तो इसका सही आंसर है गोवा, ऑप्शन नंबर बी। तो जो ये छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों हैं यह हर पाँच साल बाद होते हैं। ठीक है, तो ये दो हज़ार पंद्रह में कहाँ हुए थे? केरल में हुए थे और अब दो हज़ार बीस में होने थे, लेकिन महामारी के चलते हुए ये स्थगित कर दिए गए हैं। ठीक है, और इन खेलो इंडिया में क्या होता था, इसमें राष्ट्रीय खेलों में देश भर के बेहतरीन खिलाड़ी क्या लेते थे? हिस्सा लेते थे। तो इसका आयोजन कहाँ होना था? गोवा में होना था। तो ये एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि कहाँ होना था और नहीं हो पाया है, स्थगित हो गया है, तो वो कहाँ होना था? तो वो होना था गोवा में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, एक सौ चौबीस वर्षों में लगातार आयोजित हो रही किस मैराथन को पहली बार कोरोना के कारण स्थगित कर दिया गया है? ठीक है, कोरोना के कारण स्थगित कर दिया गया है, तो ये कौन सी रेस है? ये रेस है बोस्टन मैराथन। ठीक है, बोस्टन मैराथन जो रेस है इसे मतलब ये हर साल होती थी, लेकिन अब ये महामारी फैलने के कारण इस रेस को क्या कर दिया गया है? स्थगित कर दिया गया है। तो ये क्वेश्चन इम्पोर्टेंट बन जाता है क्योंकि ये स्पोर्ट्स से संबंधित है, और इससे पहले वाला भी आप ध्यान से, दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं।
हाल ही में बेजन दारूवाला का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो बेजन दारूवाला का निधन हो गया है, वह एक ज्योतिषी थे और यह गणेश जी के भक्त थे। इन्हें राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार भी मिले थे। इन्होंने अमिताभ बच्चन व क्रिकेटर के भगवान कौन, सचिन तेंदुलकर की भविष्यवाणी भी की थी। उन्होंने पहले ही यह भविष्यवाणी कर दी थी कि मनमोहन सिंह देश के प्रधानमंत्री बनेंगे। तो ये इतने बेहतरीन ज्योतिषी थे जिनका हाल ही में क्या हो गया है, निधन हो गया है। एग्जाम में आ सकता है क्योंकि यह अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कारों से सम्मानित हैं। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपके लिए इम्पोर्टेंट बन जाता है। अब जैसे कि हम अपनी Current affairs में आज के दिन का महत्व पढ़ते हैं, तो ऐसे ही इकतीस मई आज तारीख है, इकतीस मई का इतिहास में महत्व देख लेते हैं। तो इकतीस मई सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में भारत का पहला डाक सेवा कार्यालय खोला गया था। तो ये क्वेश्चन आपके लिए हिस्ट्री के लिए भी इम्पोर्टेंट बन जाता है। इसके साथ पता, जब आप किसी भी चीज़ को इतिहास से जोड़ते हैं तो आपका एक और सब्जेक्ट मजबूत होता जाता है। तो ऐसे ही सत्रह सौ चौहत्तर में क्या हुआ था, डाक सेवा कार्यालय शुरू हुई थी। ये चीज़ आप याद रखेंगे। सेकंड आता है इकतीस मई उन्नीस सौ इक्कीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के झंडे का अंगीकरण हुआ था। मतलब कि ये झंडा हमारा तैयार होगा, इसका झंडे का अंगीकरण किसने किया था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किया था। कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्कीस, इकतीस मई उन्नीस सौ इक्कीस में। ठीक है, नेक्स्ट एक चीज़ और हुई थी, इकतीस मई पंद्रह सौ सतहत्तर में नूर जहां का जन्म हुआ था। मुगल शासिका थी नूर जहां, जिसे नूर महल के नाम से भी जानते हैं, जो कि एक बेहतरीन शासिका थी। ठीक है, इनका बर्थडे भी कब होता है? इकतीस मई को होता है। तो ये चीज़ें आप याद रखेंगे। आज की वीडियो में इतना ही, कल मिलते हैं नए Current affairs के साथ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you so much.